बिग बॉस 13 के कपल हिमान्शी खुराना और आसिम रियाज का ब्रेक अप हो चुका है जहां हिमान्शी ने एक्स अकाउंट और इंस्टाग्राम पर ब्रेक अप की खबरों पर मुहर लगाते हुए पोस्ट शेयर किया तो वहीं आसिम ने भी ब्रेक अप की वज़ा का जखर करते हुए अपना रियाक्शन दिया है वहीं प्राइवसी का सम्मान करने की बात भी फैन से कही है बात तब शुरू ही जब हिमान्शी खुराना ने ब्रेक अप का एलान किया और ट्रोलर्स ने उन्हें ट्रोल भी किया वहीं आसिम के रियाक्षन से पहले एक्स बॉइफरेंड के साथ चैट भी सोशल मीडिया पर हिमान्शी ने वायरल कर दी जिसमें ब्रेक अप की असली वज़ा का जिक्र भी हुआ आसिम रियाज ने रियाक्षन देते वे अपने एक्स अकाउंट पर लिखा हाँ वास्तव में हम दोनों अपनी अपनी धार्मिक मानेताओं के लिए अपनी प्यार का बलिदान देने के लिए सहमत हुए हैं हम दोनों 30 प्लस हैं और हमें ये मैच्चे और फैसला लेने का पूरा अधिकार हैं और हमने ऐसा ही किया हमने अपने व्यक्तिगज जर्नी को स्वीकारती वे सोहार्द पूर्ण तरीके से अलग होने का फैसला किया हिमानशी और हमारे अलग रास्ते के लिए सम्मान हाला कि बाद मुनों ने इसे डिलीट कर दिया एक्ट्रस ने लिखा था ये सबस्ट करने के लिए मेरा आखरी और अंतिम बयान है कि मैं धर्म निर्पेक्ष वेक्ति हूँ इसलिए मैं किसी भी धर्म का अपमान नहीं कर रहे हूँ मैंने सर्फ अपना धर्म चुना है मगर मैं नहीं चाहती कि आप मैंसे कोई भी उसे दोशी ठहरा है इसलिए इनके इस ब्रेक अप पर आपकी क्या हरा है हमें नीचे कॉमन सेक्शन पर लिख कर बताना ना भूलिएगा ठल दन वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दे भी जरूर जरूर सब्सक्राइब कर दोब कर दो दोब्सक्राइब कर दोष्चे करें झाल झाल झाल